हेलो एवरिवान वेलकम थुमाएं हिंदी घ्यान बोध यूटूब चैनल तो आज की इस वीडियो में हम असिस्टन ट्रॉफेसर रिक्रूट्मेंट के डिटेल को कवर करेंगे जो की निकल किया यह एक स्टेट यूनिवर्सिटी से तो रहतक हर्याना से रिक्रूट्मेंट है महारशी दयानंद यूनिवर्सिटी इसकी वेबसाइट पे जब आएंगे तो यहीं से आपको पहले नंबर पे ही रिक्रूट्मेंट 2024 ऑप्शन देखने को मिलेगा गिरीन कलर का इस पे जब आप क्लिक करेंगे तो इस तरह से एक नया पेज ओपन होके आएगा तो यहां से अपर अडवर्टीजमेंट नंबर जो है यहां पे मेंशन कर रख है अडवर्टीजमेंट नंबर पी यार जीरो एट ओफ दोहजार चौभीस अडवर्टीजमेंट का नोडिफिकेशन और यहां से आप लॉग-इन हो सकते हैं इस पोस्ट के लिए अप्लाई करने के लिए तो इसको डाउनलोड करके यहां से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं अडवर्टीजमेंट को यहां से भी important link से भी डाउनलोड कर सकते हैं और यहां से login हो सकते हैं तो जो भी देखिए यहाँ पर अडवर्टीजमेंट नंबर है सब कुछ है अपलाई करने का भी है तो पहले तो आप इसके नोटिफिकेशन को डाउनलोड करके में में इंस्ट्रक्शन रीडाउट कर लीजिए जो की निकल किया है पर्मानेंट रेगुलर टीचिंग पोस्ट ऑफ असिस्टन प्रोफेसर तो रेगुलर मेंस पर्मानेंट पोस्ट तो ओनलाइन अप्लिकेशन सुरू 11 मार्च से सुरू हो चुका है यानि आज से क्लोजिंग डेट इसकी रहने वाली है तीन एपरल दो हजार चौबिस नीचे यहाँ पर वेबसाइट लिंक आपको अबरिफिकेशन देखने को मिल जाएगा साथी अड़ोटीजमेंट तो यहाँ पर पोस्ट दे रखें हैं सब्जेक्ट और नमबर ऑप पोस्ट नीचे ही आपको देखने को मिलेगा तो तो इस वे नंबर पर देखें यहाँ पर हिंदी है तो हिंदी में टोटल कितनी सीट ह है तो हिंदी में अंुरिजर्ब में तीन सीट है और एससी में यहाँ पर इक सीट है बी-सी ए में एक सीट है BCB में एक सीट है तो तो टोटल यहां पर तीन, एक चार, पांचे सीट है टोटल हिंदी में और नीचे स्क्रोल करेंगे तो बाकी भी डिपार्टमेंट है आप अपना डिपार्टमेंट चकाउट कर लिजे तो टोटल सीट तो नहीं मेंशन किये किस किस डिपार्टमेंट में किस किस सब्जेक्ट में कितनी सीट है वह मेंशन है आप चकाउट कर लीजिए अन्रिजर्ब की यहां पर जो मतलब एप्लिकेशन फीस है 1600 रुपे है फीमिल हर्याना रेजिडेंट जो है वह 800 रुपे है तो बाहरी कैनिडेट अगर अपलाई करते हैं तो वह अन्रिजर्ब में आएंगे और उनकी अप्लिकेशन फीस यहां पर 1600 रुपे रहने वाली है SCST हर्याना के जो है उनको यहां पर 400 रुपे फीस रहेगी तो मतलब जो हर्याना कैनिडेट के हैं उनको अप्लिकेशन फीस यहां पर 800 रुपे फीमिल के लिए और यहां पर सबमेंशन कर रखा है उनकी 400 है पी डबलूडी हरियाना की नेल है अप्लिकेशन फीस तो बहारी के निडेट अगर अप्लाई करेंगे तो वह रिजर्व मतलब अन्रिजर्व में होंगे जर्नल कैटेगरी में अकाउंट होंगे तो उनकी 1600 फीस रहने वाली है और उसके बाद important instruction दे रखिए उनको आप read out करना चाहें तो कर सकते हैं तो main main जो है मैं आपको उनको सारे बता दूंगी तो नीचे scroll down करते हुए जब आएंगे तो आपको 16 नंबर पेज पे आपको देखने को मिलेगा मैंने इस advertisement को read out कर लिया है तो 26 नंबर का ये advertisement है तो उसको क्या ही पढ आपको बता देती हूं बाकी डिटेल नोटिफिकेशन आप खुद से डाउनलोड करके पड़ लीजेगा अगर अप्लाइ करना चाहते हैं तो यहां पर देखिए criteria for shortlisting तो यहां पर return test नहीं होगा आपका ये जो criteria दिया हुआ है इसी के basis पे आप shortlisted किये जाएंगे और eligibility यह यहां पर क्या मांगी गई है यह सारी selection के लिए आपको यह सारी knowledge होनी चाहिए जो कि यहां पर waitress दे रखी है और नीचे scroll करेंगे तो यहां पर आपको mention मिलेगा eligibility तो qualification for assistant professor तो यहां पर आपका net PG 55% marks के साथ आपका net qualify होना चाहिए और जिनोंने दो हजार नो और सोला के regulation के according MPH PhD degree ले रखी है वो net से exempt रहेंगे यह सब mention कर रखा है आप उनको check out कर लिजेगा तो कैसे apply करना है मैंने आपको बता ही दिया यहां पर qualification क्या है वो भी mention है इस notification में application fees क्या रहने वाली यह last date क्या रहेगी किस department में कितनी seat है यह सारी मैंने आपको information दे दी और website link भी मेरे वीडियो के description में मिल जाएगा तो देखिए यहां पर हिंदी subject है especially Hindi subject सही मैं अपने चैनल के मादे हमसे assistant professor recruitment साथ ही PhD update देती हूँ जो कि आपको भी पता है बहुत rare निकलती है जब तक हमें पता चलता है date निकल चुकी होती है तो day by day इसी तरह की जितनी भी recruitment आती है मेरे चैनल पर आपको सारी updated मिलेंगी back to back जितनी भी recruitment की update आप लेना चाहते है चैनल को तुरंत मेरा subscribe कर लिजे और bell icon press कर लिजेगा तो मेरा चैनल यह है Hindi ग्यान बोध तो इसको आप चैनल को subscribe करिए और ज्यादा ज्यादा इसको share कर यह मेरा channel है तो फिर मिलते हैं एक नए video में एक नए topic के साथ धन्यवाद